एक हेल्दी सरीर के लिए सारीरिक स्वास जितना महत्तोपुन है, मानसिक सेहत भी उतना ही जरूरी है। आपका mental health सिफ आपके mood से जुड़ा हुआ नहीं है, बलकि इसका connection पूरे सरीर से है। क्या आप जानते हैं, मानसिक सेहत अच्छी नहीं होने की वज़ा से इन दिनों लोग डिप्रेशन का भी सिकार हो रहे हैं। आपको यहाँ जानकर हैरानी होगी, लेकिन मानसिक संतुमर बिगड़ने के पीछे आप खूद भी जिमवार हैं। दरसल आपके मानसिक स्वास पर आपकी कुछ आज़ते भी गंभीर असर डालती हैं। जिसका प्रणाम आपके पूरे सरीर को जहलना पड़ता है। लोग छोटी-छोटी चीजों का स्ट्रेस लेने लगते हैं स्ट्रेस की वज़ा से धीरे-ध्रे लोग आउसाथ में जाने लगते हैं जिससे मानसिक सेहत को बहुत ज़्यादा हानी होती है दूसरा बिंदू खूद को वक्त न देना फिर लगे और सुनने में भी अजीव लगे लेकिन खूद को समय देना बहुत जरूरी है आज कल की भागती दोड़ती जिंदगी में लोग खूद को वक्त देना ही भूल गया है अपने बीजी काम के बीच आप अपने ले कुछ वक्त निकाले और खूद को रिलेक्स करे नई होबी डेवलप करें आस पर नंगे पैर घुमें मेडिटेशन करें ऐसा करने से आपका मन सांथ होगा और आपको अच्छा लगेगा तिसरा बिंदू हम लोग बात करते हैं हेल्दी डाइट ना लेना आप जो भी चीजे खाते हैं उसका असर आपके फिजिकल हेल्थ के अलावा मेंटल हेल्थ पर भी पढ़ता है इन नों लोग बाहर का खाना जंक फूट का सेवन बहुत ज़्यादा करते हैं इससे न क्योला आपका वजन बढ़ता है बलके मेंटल हेल्थ बहुत प्रभावित होता है इसलिए आप अपनी डाइट में उन चीजों को सामी करें जो आपके मानसिक सेहत के लिए अच्छी हों कैसे हरी सबजिया, ओमेगा थिरी पैसी, हाइटी एशिड और बहुत सारे प्रूट्स नेक्स बिंदू बात करते हैं आधी अधुरी मींद लेना आधी अधुरी मींद की वजह से भी आपका मेंटल पीस उड़ सकता है दरसल लोग आजकल देरदा तक मोबाईल स्कॉल करते रहते हैं जिसकी वजह से लोगों को सिर्दट की समस्या सुरू हो सकती है इसलिए हमेशा पूरी मींद लें आपके मानसिक स्वास पर नकरात्मक असर डालता है और लास्ट पॉइंट बात करेंगे हम लोग एक्सरसाइज ना करने से भी आपके मेंटल हेल्ट पर बहुत बुरा असर पड़ता है जब आप बयायाम करेंगे तो आपके सरीर आपके मूट को अच्छा रखता है और मानसिक सेहत अच्छी रहती है इसलिए रोजना रूटीन में एक्सरसाइज को सामील करें तो दोस्तों ये थी ऐसी आदते जिससे हमारी मेंटल हेल्ट पर बहुत ही बुरा परभाव करता है और आगे जाकर ये हमारी लिए और भी खत्रा पैदा कर सकता है इसलिए मेरी सलाह है आपसे कि आप इन बुरी आदतों को छोड़ें जिससे कि आपका मेंटल हेल्ट पूरी तरह से स्वस्त्र है और आप एक स्वास्त और हेल्दी लाइप को अच्छी तरह से भिता सकें